हेलो बीपल, होब यौल आ डूइन वेल, आज हम लोग बात करेंगे section 208 and section 210 IPC के बारे में इन दोनों sections को एक साथ ही पढ़ा जाता है, आसानी से समझने के लिए, ठीक है तो section 208 हमें बताता है, fraudulently suffering decree for some not due कोई इनसान अगर अपने ऊपर कोई जूटा case करवाले, मतलब खुद को decree से सफर करवाले, किसी loan से बचने के लिए, ठीक है तो वो section इस बारे में, ये section इस बारे में बात करता है, तो एक universal example है, उससे आप लोग को समझाएंगे तो ये क्या होगा ना, कि ये job का bear act पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अब ये क्या कहता है, इस illustration में हम लोग देखता है, सबसे पहले मालो कोई 10 लाग की गाड़ी होती है, या चलो मालो 20 लाग की गाड़ी है, कोई 20 लाग की गाड़ी है, कि ये own करता है Mr. A, A ने ये ट्वाण कर रहे हैं, आस इस इम की गाड़ी गाड़ी होरे है से और इनकी ऑलो गीजय है, पिछले 6 माहीने से, ये जो है, पिछले 6 माहीने से ये इस की आइ की नीचे की आ जrowsड़ी है, सब्सक्राइब करने के बाद उसके बाद वह लीगल रास्ता अपनाती है और पहले नोटिस बेजेगी आपको और पिर कहें कि गाड़ी सिसक्राइब काड़ी करने के लिए कि अप Band सीज करने के लिए टुप इनके पास हम गाड़ी सीजे हैं कि आप क्या हुआ फिर कोट में क्या बजी का ने यह क्लिए यह क्या कि लाच वाफ शीजन तो मका किlor को जाली आगा हुआ कि ने कहा कि पुद में कॉलिए में किरें तो था आध करने के लिए कि Mexican करने क्या का है कोई मान लोको मिस्टर वी हैं ठीक है वनें एक अग्रेमेंट करिए अग्रेमेंट क्या किया कि तुम भाई मेरे ऊपर जूठा केस ठोग दो कोई फॉल्स केस कर दो कि मुझे तुम्हें 21 रुपए देने ठीक है कोई false case कर दो कि मुझे 21 लाग रुपए देने और फिर मैं case हाठ जाओंगा ठीक है फिर जो है मैं case हाठ जाओंगा जानबूच के जानबूच के Mr. A के थोड़ा सा confusing है थोड़ा सा लेकिन आसानी समझ में आएगा फिर से एक बार सुन लो अगर यहां तक थोड़ी सी confusion हो तो पहले क्या है कि Mr. A के पास एक 20 लाग की गाड़ी है अब क्या कर रहे हैं वह उन्होंने लोन ले रखा है किसी PQR बैंक से और वह EMI आए पिछले 6 मेने से नहीं दे पाए अब जब बैंक इनके पास आती है गाड़ी को सीज करने के लिए तो वह मना कर देते है कि गाड़ी नहीं देंगे फिर उसके बाद बैंक जब लीगली जाती है जब सारा लीगल प्रोसीजर होता है तो court of justice कहते है कि गाड़ी का सीजर क करते हैं एक false case अपने उपर करा लेते हैं एक false case अपने उपर करा लेते हैं कि 21,00,00 रुपए इनको देना है Mr. A Mr. P को देना है लेकिन अब क्या होता है उप्विशली दिमाग लगाया और क्या होता है Mr. A case हार जाते है अब क्या अब इनों ने court से कहा मेरे पास पैसे नहीं है तो तुम मेरी car seize कर लो वापस ले लो और उसके बाद यह जो पीस agreement करा हुआ है यह car उसको दे देंगे ठीक है मान लो पहले तो court को दिखाने के लिए कार देती फिर उसके बाद वापस ले लेंगे कार या और पर कुछ पैसा आपस में लेंदिन करके इनका सारा काम निपड़ जाएगा तो इनके हिसाब से कार इनकी हो जाएगी अगर आप फिर से अपनी हेडिंग पर आते हैं करेंगे अपने उपर इस केस के लिए जो फॉल्स केस हुआ है इस चीज की सजा मिलती है इस सेक्षिन के अंदर इस सेक्षिन के अंदर किसको सजा मिलेगी मिस्टर एक को सजा मिलेगी और वो सजा क्या होगी शायल भी पणिश्विद इंप्रिजमेंट ओफ इधर डिस्क्रिप्शन फॉर टर्म विच में एक्स्टेंट तू टू इस जिसकी सजा होगी दो साल और विद फाइन या फिर जुर्माना भी लग सकता है और विद बोथ दोनों चीज़े ठीक है तो क्या मितलब है कि कोई एक इंसान अपने उपर चान बूच कर कोई एक डिक्री सफर करवा रहा है तो अगर ऐसा कोई जूटा केस कोई दायर करता है ये सब इतना लोन से बचने के लिए बैंक से बचने के लिए कि उसको कार ना देनी पड़े या कुछ भी कोई भी मूबल प्रॉपर्टी ना देनी पड़े तो उस हिसाब से उसको ये सब करने की सजा मिलेगी अच्छा ये बताता है सेक्शन 208 कि यहां पर मिस्टिर ए को सजा मिलेगी सेक्षिन 2110 में सेम चीज है लेकिन एस सेक्शन के अंडर मिस्टर पी को बुक किया जाएगा क्योंकि भाई दोनों को सजा मिलनी कि यह ना तुम झेए मिस्टर इपी huh फूरा साहथ दिया है उसमें क्षेक्शन 210 में मिस्टर पी कू बुक किया जाएगा सेक्षिन 210 कि अगर आप हैडिंग पढ़ें फ्रॉडवेंटली ओटेनिंग डिक्री फोर सम नॉट त्यूए अब यहां पर तो यह सफर कर रहे हैं इस डिक्री को और यह क्या कर रहे हैं पैसा तो इनको मिलने वाला था केस वह आर गया पैसा इनको मिलने वाला था नो उनों न करने के लिए यही जो मैंने आप लोग को इलस्ट्रेशन से समझाया है यही पूरी चीज उसमें लिखे हुए तो आप लोग इक बार उसे रीट कर देना आप लोग को यहाला सेक्षिन अच्छी तरीके से समझ में आया होगा अगर कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज लेट मी करते हैं